हाय दोस्तों, मेरा नाम VK Seth है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं AWS Devops में नई सीरीज़ के साथ और आज हम कवर करने वाले हैं kms, key management service। तो इसके मैं फटाफट बताता हूँ कि हम क्या क्या टॉपिक कवर करने वाले हैं, kms क्या होता है, कैसे करके काम करता है, कितने टाइप के kms होते हैं। हम इसमें डेमो भी देखें जिसमें जिसमें हम इस kms को बकेट के साथ अटैच करेंगे और देखेंगे कि हम डेटा एक्सेस कर पाते हैं नहीं कर पाते। तो फटाफट हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं, डेमो की ओर बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर AWS KMS की, ओके, तो इसके क्या क्या टॉपिक कवर करने वाले हैं ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, बट एक बार मैं फिर से बताता हूँ। तो यहाँ पर हम लोग क्या kms क्या होता है, कितने टाइप के kms होते हैं, दो यूज़र्स हम लोग क्रिएट करने वाले हैं, उसके बाद हम उन दोनों यूज़र्स को full permission देंगे s3 में। उसके बाद हम एक kms key create करेंगे, उसके बाद हम लोग एक s3 bucket को क्रिएट करेंगे। उसके बाद हम लोग जो दो यूज़र्स हमने क्रिएट किए थे उनको हम प्रोग्रामेटिक एक्सेस के थ्रू हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग उनको जो है कॉन्फ़िगर करेंगे अपनी मशीन पे और देखेंगे क्या वो AWS में s3 service को कॉल कर सकते हैं या नहीं कर सकते। अगर तो हमने परमिशन करेक्ट दी है तो वो कॉल कर पाएंगे। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो हम लोगों ने s3 bucket को क्रिएट किया है हम उस s3 bucket में उस kms को अनेबल करेंगे और एक बार ही अनेबल करने के बाद हम लोग फिर से verify करेंगे क्या जो दोनों यूज़र्स जिनके पास s3 का एक्सेस है क्या वो कॉल कर पाते हैं s3 के ऑपरेशंस को या नहीं। तो ये पूरे का पूरा डेमो, ओके, ये सारी चीज़ मैंने यहाँ पर ब्लॉगिंग में मेंशन भी कर दी है, तो इसका एड्रेस मैं जो है अपनी यूट्यूब वीडियो पे डाल दूंगा, तो आप लोग इसको फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी कि कैसे करके आप लोगों को कॉन्फ़िगर करना है। अगर आप किसी भी स्टेप पे कंफ्यूज होते हो तो आप यहाँ से इसको फॉलो कर सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं kms होता क्या है। देखो kms क्या है, एक की मैनेजमेंट सर्विस है। ये एक encryption के लिए है और एक नेक्स्ट लेयर ऑफ सिक्योरिटी है। अब जैसे मैं बोलता हूँ नेक्स्ट लेयर ऑफ सिक्योरिटी, तो क्या होता है, जैसे आपने एक यूज़र क्रिएट किया, उस यूज़र को आपने s3 का एक्सेस दे दिया। अब उस यूज़र के पास एक्सेस है कि वो डेटा को गेट कर सकता है, पुट कर सकता है, डिलीट कर सकता है, ये सब चीज़ें कर सकता है। बट जो डेटा है एक्चुअल में वो तो इनक्रिप्ट नहीं हुआ है। अब अगर हमें उस डेटा को इनक्रिप्ट करना है तो हमें kms का यूज़ करना पड़ेगा। अब जब हम डेटा को इनक्रिप्ट करें तो हम लोगों को अब ये भी बताना पड़ेगा कि कौन सा ऐसा यूज़र है जो उस डेटा को डिक्रिप्ट या अन इनक्रिप्ट कर सकता है, तो ये भी चीज़ हम लोगों को बतानी पड़ेगी। तो ये क्या हो जाएगा, नेक्स्ट लेयर ऑफ सिक्योरिटी हो जाएगी। पहली सिक्योरिटी लेयर क्या थी कि मैंने एक यूज़र क्रिएट किया, उसके बाद मैंने उस यूज़र को s3 का एक्सेस दिया, और उसके बाद की जो लेयर ऑफ सिक्योरिटी हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, मैंने एक kms की बनाई और उसके ऊपर ही मैंने यूज़र को एक्सेस दिया। तो होने क्या वाला है, अगर मान लो मैंने एक यूज़र क्रिएट किया और उस यूज़र को मैंने s3 full permission दे दी, उसके बाद मैंने एक kms key create करी और उस kms key पे मैंने उस यूज़र को एक्सेस नहीं दिया और उस kms key को मैंने अनेबल कर दिया अपनी बकेट के साथ। तो होगा क्या, जिस यूज़र के पास s3 का फुल एक्सेस है वो भी यूज़र उस बकेट के अंदर डेटा को नहीं यूज़ कर पाएगा, नहीं देख पाएगा या नहीं डिलीट कर पाएगा। जो भी उसके पास एक्सेस होगा वो कोई भी ऑपरेशन उसमें परफॉर्म नहीं कर पाएगा। KMS की जो है मैनेज करता है अमेज़न। तो जब मैं मैनेज की बात कर रहा हूँ तो इसका अपडेट, इसका पॉलिसी वर्जन का अपडेट, इसमें बैकअप करना, अगर ये डाउन होता है तो ये सारी चीज़ें कौन मैनेज करेगा? AWS ही मैनेज करेगा। हमें क्या करना है, हम लोगों को अपनी की बनानी है, उसको प्रॉपर एक्सेस देना है कि कौन एडमिन है जो उस की को एडमिन कर सकता है, कौन से यूज़र्स हैं जो उस की के साथ काम कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोगों को बतानी है। दैट्स इट. उसके बाद सारी चीज़ें जो हैं AWS खुद ही मैनेज करेगा। अगर मैं टाइप की बात करता हूँ, KMS में दो टाइप की हम लोगों को की मिलती है, एक होती है सिमेट्रिक और एक, एक होती है एसिमेट्रिक। ओके, एसिमेट्रिक आप ऐसे ले सकते हो अगर आपके पास नॉलेज है कि आप EC2 मशीन कैसे करके क्रिएट करते हो। जब आप EC2 मशीन एक क्रिएट करते हो तो आपको एक पेम फाइल की ज़रूरत होती है। तो पेम फाइल क्या होती है, एक की पेयर होता है। की पेयर के अंदर क्या होता है, एक पब्लिक की होती है और एक प्राइवेट की होती है। तो यहाँ पर हमारे पास दो की हैं, एक पब्लिक की एंड प्राइवेट की, और जब ये दोनों मिलती हैं तो क्या होता है कि एक यूज़र जो होता है वो मेरा मशीन पे लॉगिन कर सकता है। तो यहाँ पर मेरे पास दो की हुई, एक पब्लिक हुई, एक प्राइवेट हुई। सेकंड, इसको हम बोलते हैं एसिमेट्रिक। ओके, जहाँ पर हमारे पास की पेयर वाला कॉन्सेप्ट है। ओके, नेक्स्ट जो होता है वो हमारे पास होता है सिमेट्रिक। तो सिमेट्रिक के अंदर क्या होता है कि एक ही की है जो कि इनक्रिप्ट भी करेगी और डिक्रिप्ट भी करेगी। एसिमेट्रिक में क्या था, दो कीज थी, लेकिन सिमेट्रिक में क्या होगा, सिर्फ एक ही की है। तो आप एक बोल, आप ऐसे एक लेमन टर्म में बोल सकते हो कि एक ताला है, उसकी एक ही चाबी है जो उस ताले को खोलती भी है और उस ताले को बंद भी करती है। अब ये आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन से encryption के साथ जाना है। हम लोग जो है इस डेमो के अंदर सिमेट्रिक को यूज़ करने वाले हैं। चलो दोस्तों, मैं अपने AWS कंसोल पे आ गया हूँ। तो यहाँ पर मैं IAM में हूँ और आ, मैं इस समय कौन से रीजन में हूँ, AP साउथ वन, मतलब मुंबई रीजन में हूँ। ये मैंने KMS भी ओपन कर दिया और KMS में भी मैं AP साउथ वन में हूँ। यहाँ पर मेरे पास कोई भी KMS की अभी क्रिएटेड नहीं है। एंड ये है मेरा S3 bucket, again AP south one में हूँ मैं, तो आप यहाँ से देख सकते हैं URL से। ऑल्दो ये ग्लोबल सर्विस है बट मैं AP साउथ वन में हूँ। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो मेरे पास ऑलरेडी एक बकेट क्रिएटेड है, तो हम उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस वाली बकेट को हम लोग यूज़ करेंगे आज के लिए। ओके, तो हम लोगों को एक मशीन की भी रिक्वायरमेंट होने वाली है जिसके अंदर से जिस पे मुझे यूज़र्स कॉन्फ़िगर करने हैं। बट मैं एक काम करता हूँ, मैं अपनी लोकल मशीन को यूज़ कर लेता हूँ यूज़र कॉन्फ़िगर करने के लिए। अगर आपको ये नहीं पता है कि विंडोज़ पे AWS CLI कैसे करके कॉन्फ़िगर करते हैं तो आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पर मैंने एक वीडियो बनाई है जिसके ऊपर मैंने पूरा बताया है कि आप AWS CLI को कैसे करके कॉन्फ़िगर कर सकते हो, कैसे करके प्रोफाइल्स क्रिएट कर सकते हो, मल्टीपल प्रोफाइल्स, और जब आपको किसी एक पर्टिकुलर यूज़र से एक एक्शन परफॉर्म करना तो वो आप कैसे कर सकते हो। तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, तो आप उस पर जा सकते हो और देख सकते हो कैसे करके उसको विंडोज़ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हो या लिनक्स पे कॉन्फ़िगर कर सकते हो।
ओके, तो हम लोग एक काम करते हैं, हम लोग अपने ब्लॉग पे आ जाते हैं। तो ब्लॉग के हिसाब से हम लोगों ने कवर कर दिया है kms क्या है, टाइप ऑफ kms हम लोग कवर कर चुके हैं। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, दो यूज़र्स क्रिएट कर रहे हैं और उनको हम लोग क्या कर रहे हैं, s3 का फुल परमिशन दे रहे हैं। तो चलो मैं अपने कंसोल पे आ जाता हूँ। तो यहाँ पर मैं आ गया aws कंसोल पे और यहाँ पर मैं हूँ IAM में। अब यहाँ पर मैं IAM में कैसे आया, आप सर्विसेज पे जाओ, यहाँ पर IAM टाइप करो और आप यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर डैशबोर्ड में यहाँ पर मैं यूज़र्स का ऑप्शन देख रहा हूँ, इस यूज़र्स पे मैं जाता हूँ और यहाँ पर मैं दो यूज़र्स क्रिएट करता हूँ और मुझे क्या करना है, उन दोनों यूज़र्स को मुझे क्या करना है, अभी s3 का फुल एक्सेस देना है। ओके, तो यहाँ पर मैंने स्टेप्स भी मेंशन कर दिए हैं। ओके, यहाँ पर मैं यूज़र क्रिएट कर लेता हूँ। तो मैं ऐड यूज़र पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर ये मुझे ऑप्शन देगा यूज़र क्रिएट करने का। और जो मुझे यूज़र बनाना है वो मुझे प्रोग्रामेटिक एक्सेस के साथ बनाना है, मुझे कंसोल के साथ नहीं बनाना, क्योंकि ये वाला जो डेमो है ना मैं पूरे का पूरा कमांड लाइन से कर, करके दिखाऊंगा, मैं उसको यूज़ नहीं करूँगा, ग्राफिकल मतलब हम लोग यूज़ नहीं करने वाले, कंसोल हम लोग यूज़ नहीं करने वाले। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ यूज़र वन और ऐड यूज़र करते हैं यूज़र टू। ओके, दोनों को मैं प्रोग्रामेटिक एक्सेस दे रहा हूँ इस समय। नेक्स्ट परमिशन करते हैं और यहाँ पर मैं अटैच पॉलिसी में आकर क्या करूँगा, मैं s3 का फुल एक्सेस मैं इन दोनों को दे दूँगा। तो यहाँ पर हम लोग पॉलिसी को सर्च कर लेते हैं s3 फुल एक्सेस, तो ये रही। Next check, next review, create user. अब मैंने दोनों यूज़र्स को क्रिएट कर दिया है। अब मैं एक काम करता हूँ, जो मेरे पास एक्सेस की एंड सीक्रेट की है मैं उनको कहीं पर लिख देता हूँ या फिर मैं उनको कॉन्फ़िगर कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैं इसको डाउनलोड कर देता हूँ। ओके, तो यूज़र वन की एक्सेस की एंड यूज़र टू की सीक्रेट, यूज़र टू की एक्सेस की एंड सीक्रेट की, तो यहाँ पर मुझे दिखा रहा है क्रिएट। तो हम लोग अपने ब्लॉग पे वापस चलते हैं। तो ये रहा। तो हम लोगों ने अब तक क्या किया, हम लोगों ने दो यूज़र्स क्रिएट कर दिया। अब हम क्रिएट करने के लिए जा रहे हैं kms key को। बट kms key create करने से पहले हम लोग एक काम करते हैं, इन दोनों यूज़र्स को कॉन्फ़िगर कर देते हैं। तो ये मेरी s3 bucket है जिसको मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर कैसे पहुँचा, मैं सर्विसेज में गया, यहाँ पर मैंने s3 पे क्लिक किया, या फिर मैं यहाँ पर सर्च बार पे भी s3 को मैं सर्च कर सकता हूँ। और यहाँ पर हम लोग एक बकेट नहीं भी क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर एक बकेट नहीं क्रिएट करनी है तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कैसे करनी है। तो यहाँ पर आप क्रिएट बकेट पे क्लिक करो। यहाँ पर जो बकेट का नेम होगा वो बिल्कुल यूनिक होगा। तो kms demo, और मैं आज की डेट डाल देता हूँ twenty seven zero seven two zero two one. मुझे यहाँ पर रीजन सेलेक्ट करना है। तो पूरे का पूरा डेमो जो है मैं ए पी साउथ वन में कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं ए पी साउथ वन ही लूँगा। और तो किसी चीज़ की मुझे ज़रूरत नहीं है। मैं सीधा यहाँ पर देखो encryption का ऑप्शन है, मैं अभी encryption नहीं अनेबल कर रहा, तो यहाँ पर मैं सीधा अपनी बकेट को क्रिएट कर देता हूँ।
ओके, मेरे पास बकेट भी क्रिएट हो गई है और मेरे पास दो यूज़र्स भी कॉन्फ़िगर हो गए हैं। कॉन्फ़िगर तो नहीं मैं बोलूँगा, मैं ये बोलूँगा कि मैंने दो यूज़र्स क्रिएट भी कर दिया। मैं एक काम करता हूँ, इन दोनों यूज़र्स को कॉन्फ़िगर कर देता हूँ। तो कॉन्फ़िगर कैसे करने हैं इसके मैंने यहाँ पर स्टेप दे रखे हैं और जैसे कि मैंने बताया कि मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है तो आप उसको देख सकते हो। तो वो काफ़ी डिटेल में वीडियो है, उसमें आपको सारा मिल जाएगा कि कैसे करके आप A W S C L I configure कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने स्टेप लिख दिए A W S configure profile one. Okay, तो यूज़र वन जो मैं यूज़ करूँगा उसको मैं प्रोफाइल जो है उसकी यूज़र वन होगी और जो मैंने यूज़र टू है उसकी प्रोफाइल होगी यूज़र टू। तो चलो हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कमांड लाइन पे गया हूँ, कमांड प्रॉम्प्ट पे। तो ये मेरा विंडोज़ का कमांड प्रॉम्प्ट है जो लोकली मेरा काम कर रहा है। तो इसके ऊपर मैं कॉन्फ़िगर कर रहा हूँ minus minus profile and user one. Okay, तो यहाँ पर ये मुझसे एक्सेस की मांग रहा है। अब एक्सेस की मुझे कहाँ से मिलेगी जो मैंने अभी डाउनलोड किया था। तो यूज़र वन का मैं कॉपी करता हूँ, यहाँ पर मैं डालता हूँ। नाउ सीक्रेट की ये मुझसे मांग रहा है। डिफ़ॉल्ट रीजन नेम यहाँ पर है हमारा ए पी साउथ वन और इसके बाद जो ये हमसे मांग रहा है डिफ़ॉल्ट आउटपुट फॉर्मेट। तो आउटपुट फॉर्मेट क्या होते हैं ये भी मैंने उस वीडियो में एक्सप्लेन किया, तो आप उसमें जा सकते हो। अभी मैं डिफ़ॉल्ट के साथ जा रहा हूँ, डन। मैं एक और प्रोफाइल कॉन्फ़िगर करता हूँ जो कि है यूज़र टू के नाम से। ओके, अगेन एक्सेस की मुझसे मांग रहा है तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पर। Okay, now secret key AP south one, okay done. तो यहाँ पर मैंने इन दोनों यूज़र्स को कॉन्फ़िगर कर दिया है। अब हम एक काम करते हैं, हम लोग ये जो हम लोगों ने बकेट क्रिएट करी थी हम लोग इसको कॉल करके देखते हैं क्या इन दोनों यूज़र्स के पास एक्सेस है या नहीं है। तो मैं एक काम करता हूँ, A W S S three L S minus minus profile user one. तो यहाँ पर यस, मेरे पास यूज़र वन के पास बिल्कुल एक्सेस है। अच्छा, मुझे यहाँ पर प्रोफाइल का नाम देना पड़ेगा। अगर मैं प्रोफाइल का नाम नहीं दूंगा तो यहाँ पर ये जो है डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल के साथ काम करेगा। अब डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल क्या होती है, कैसे करके, अगेन आप उस वीडियो पे जा सकते हो, उसको रेफर कर सकते हो, सारी चीज़ें उसमें मैंने एक्सप्लेन की है। तो यूज़र टू के साथ देख लेते हैं। ओके, बिल्कुल यूज़र टू के पास भी एक्सेस है। ओके, ये अभी कोई और ऑपरेशन कॉल नहीं कर सकते क्योंकि जब मैंने इन दोनों यूज़र्स को क्रिएट किया था तो मैंने क्या किया था, मैंने इन दोनों यूज़र्स को जो है s3 का एक्सेस दिया था, राइट। तो अगर मैं कोई और ऑपरेशन परफॉर्म करने की कोशिश करता हूँ, A W S I M, इसके लिए मैं एक काम करता हूँ, तो मुझे भी इतनी कमांड्स वगैरह तो याद नहीं है, तो मैं इसके लिए कमांड लाइन पे चले आता हूँ, A W S C L I documentation, या आप सी एल आई पे सीधा जा सकते हो, कमांड लाइन इंटरफेस।
अब यहाँ पर मुझे आना है सी एल आई रेफरेंस पे और यहाँ पर मुझे सारी कमांड सारी सर्विसेज के साथ ये मुझे दिखा देगा। बहुत ही ईजी है इसको यूज़ करना, तो आप एक दो बार ही इसको यूज़ करोगे तो इसके साथ मतलब आपको प्रॉब्लम नहीं इतनी आने वाली। ओके, तो हम लोग एक काम करते हैं, हाँ, मैंने s3 का फुल एक्सेस दिया था, मैं IAM में चले जाता हूँ और देखता हूँ कि इसके पास IAM का एक्सेस है या नहीं है। तो IAM पे मैंने क्लिक किया तो IAM में मेरे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। यहाँ पर मैं गेट यूज़र वाला ऑप्शन कर देता हूँ कि मैं क्या यूज़र को कॉल कर पा रहा हूँ। तो यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर हमारे पास एक एग्जाम्पल लिखा है, हम इसी को कॉपी कर लेते हैं। ओके, मुझे इसको डिलीट करना पड़ेगा। तो user one minus minus profile user two, okay. तो यहाँ पर देखो मेरे पास एक एरर आ रहा है जो कि दिखा रहा है मुझे एक्सेस डिनाइड। ये क्यों दिखा रहा है? क्योंकि मैंने इसको s3 का एक्सेस दिया था, IAM का एक्सेस नहीं था, इसलिए यहाँ पर ये एक्सेस डिनाइड दिखा रहा है। और मैं यूज़र वन की प्रोफाइल से भी देख लेता हूँ क्या वो इस ऑपरेशन को कॉल कर सकता है, नहीं कर सकता। ओके, नहीं कर सकता, दोनों में एक्सेस डिनाइड आ रहा है, बट ये दोनों जो यूज़र्स हैं ये इस समय s3 को कॉल कर सकते हैं। ओके, अब हम kms पे आ जाते हैं और kms की क्रिएट करते हैं। तो इससे पहले मैं अपने ब्लॉग पे चलता हूँ। तो नेक्स्ट क्या है, हम लोगों ने अब तक यहाँ पर कॉन्फ़िगर कर दिए हैं aws cli से, तो कैसे करके करना है ये मैंने आपको यहाँ पर बता भी दिया है। तो s3 कॉपी इसको अभी हम बाद में देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम लोग kms कैसे करके क्रिएट करते हैं तो वो हम लोग देखते हैं। ओके, तो यहाँ पर मेरे पास तीन ऑप्शंस आ रहे हैं। एक आ रहा है aws management की। ओके, ये जो कीज़ हैं, जब भी हमको एक, जैसे मान लो कि मैं EC2 मशीन बना रहा हूँ और EC2 मशीन जब मैं बना रहा हूँ तो मैं एक उसके साथ EBS वॉल्यूम भी अटैच करता हूँ। अब जब मैं EBS वॉल्यूम अटैच करता हूँ तो मेरे पास ऑप्शन होता है मैं उसको encryption भी दे सकता हूँ। अब ये जो encryption है ये aws मैनेज करता है, हम लोग अपनी भी क्रिएट कर सकते हैं, बट ये encryption जो है कौन मैनेज करेगा, ये aws मैनेज करेगा। तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम लोग aws management key के साथ भी जा सकते हैं। तो ये मैं ऑप्शन आप लोगों को अभी दिखा देता हूँ थोड़ी देर में। पहले हम kms पे ही रहते हैं, उसके बाद नहीं तो मैं ऑप्शन दिखा देता हूँ कि कहाँ से, जो मैं ऑप्शन बता रहा हूँ कि आप उसको कहाँ से अनेबल कर सकते हो। एंड सेकेंड ऑप्शन होता है जिसके अंदर आप अपनी की क्रिएट करते हो। तो जैसे कि मैंने बताया दो टाइप ऑफ कीज़ होती हैं, तो आप अपनी की कैसे करके क्रिएट कर सकते हो, इसके लिए आपको जाना है कस्टमर मैनेज की में। यहाँ पर जैसे ही आप क्रिएट की पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं जो मैंने आपको दोनों एक्सप्लेन किए थे। एक क्या होता है जिसके साथ आपको सिंगल की मिलती है इंक्रिप्ट और डिक्रिप्ट करने के लिए, और एक के साथ आपको की पेयर मिलता है प्राइवेट की एंड पब्लिक की। तो आप इन दोनों में से कोई सा भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं कौन सा सिलेक्ट कर रहा हूँ, सिमेट्रिक सिंगल की वाला।
नेक्स्ट है एडवांस ऑप्शन में अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर मेरे पास external and customer key store भी है। तो ये दोनों क्या होते हैं इसको अभी हम लोग कवर नहीं कर रहे, बट मैं लेमैन टर्म में बताता हूँ। यहाँ पर एक्सटर्नल का मतलब है अगर मान लो कि मेरी kms की कहीं और है और मैं वहाँ से उसको लेकर आ रहा हूँ तो मैं एक्सटर्नल सोर्स दे सकता हूँ। नेक्स्ट पे चलते हैं। यहाँ पर मेरे पास तीन ऑप्शन है। यहाँ पर मुझे लेबल देना है, एलियास, डिस्क्रिप्शन और टैग। ये तीनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। मैं तो यही रिकमेंड करूँगा कि आप ये तीनों चीज़ें देते हुए चलो, बट अभी हम लोग डेमो कर रहे हैं तो हम लोग इसको छोड़ सकते हैं। बट मैं एलियास यहाँ पर देता हूँ जो कि मैंडेटरी है, K M S demo dev E N V. तो मैंने कुछ ऐसा नाम दे दिया है इसको। आप डिस्क्रिप्शन में भी इसको ही कॉपी करके दे दो। टैगिंग दे सकते हो अगर आप देना चाहो तो, जैसे कि यहाँ पर ये जो इन्वायरमेंट है ये है डेव इन्वायरमेंट के लिए मैं ये क्रिएट कर रहा हूँ। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब ये वाला जो ऑप्शन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम लोगों को ये बताना है कि कौन इस की को मैनेज करेगा। यहाँ पर कंफ्यूज मत होना, यहाँ पर दो चीज़ें होती हैं। एक होता है पहले कि कौन इस की को मैनेज करने वाला है। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने नाम दिया ट्रेनर Devops, तो ये जो यूज़र है ये इस की को मैनेज करेगा। आप यहाँ पर रोल भी दे सकते हो। तो रोल देने के लिए आपको क्या करना है, आपको बिल्कुल आखिरी में जाना होगा। तो देखो यहाँ पर सर्विस रोल वगैरह आ रहे हैं, तो आप यहाँ पर रोल भी दे सकते हो, यूज़र्स भी दे सकते हो, ग्रुप भी दे सकते हो। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है, तो आपको जो भी देना हो आप दे सकते हो। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, ट्रेनर Devops जिससे मैं लॉगिन हूँ इस समय, उसको मैं यहाँ पर एक्सेस दे रहा हूँ। ओके, यहाँ पर की डिलीशन मैं इसको चेक कर रहा हूँ क्योंकि हमें अपने डेमो के बाद इस की को डिलीट करना होगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब यहाँ पर मुझे एक्सेस देना है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, जो मैंने यूज़र वन क्रिएट किया था मैं उसको एक्सेस दे रहा हूँ अभी। ठीक है, मैं यूज़र टू को एक्सेस नहीं दे रहा हूँ। ओके, हम लोग यहाँ पर दूसरे AWS अकाउंट को भी एक्सेस दे सकते हैं, तो ये अभी हम इस टॉपिक में कवर नहीं करेंगे, तो इसको हम लोग छोड़ देते हैं। नेक्स्ट, और यहाँ पर ये मेरी की मेरी की पॉलिसी मेरी कॉन्फ़िगर हो रही है। ओके, तो मैं दिखा देता हूँ ये की पॉलिसी क्या है। तो ये की पॉलिसी है, तो यहाँ पर अगर आप देखो तो यहाँ पर ये प्रिंसिपल में दिखा रहा है आपका अकाउंट आईडी, यूज़र नेम जिसके साथ आप इसको क्रिएट कर रहे हो, रिसोर्सेज कौन कौन से यूज़ कर सकते हो आप इसके साथ, kms पे क्या एक्शन आप परफॉर्म कर सकते हो, और यहाँ पर आपका यूज़र का नेम। तो यहाँ पर जो यूज़र नेम होगा वो होगा यूज़र वन, जो हम जिसको अभी हम एक्सेस दे रहे हैं। तो अगर आप देखो तो यही सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। ट्रेनर Devops इसको मैनेज कर सकता है, और यूज़र वन के पास एक्सेस है क्या, इनक्रिप्ट करने का, डिक्रिप्ट करने का, री इनक्रिप्ट करने का, ये सारा। और जो यहाँ पर ट्रेनर Devops है उसके पास एक्सेस है कि वो क्रिएट कर सकता है, डिस्क्राइब कर सकता है, अनेबल कर सकता है, लिस्ट कर सकता है, पुट कर सकता है, डिसेबल कर सकता है और डिलीट भी कर सकता है। ओके, तो चलो हम लोग इसको फिनिश करते हैं और यहाँ पर हमारी KMS की क्रिएट हो चुकी है। ओके, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग अपनी s3 bucket में जा रहे हैं और s3 bucket में मैं एक काम करता हूँ कि इस बकेट के यहाँ कोई डेटा मैं पहले अपलोड कर देता हूँ।
तो यहाँ पर मैं ऐड फाइल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर एक काम करते हैं, आगे डाउनलोड पे आते हैं और इसी की को ले वेब इसको ले लेते हैं, ठीक है। और मैं सीधा इसको मैं अपलोड कर देता हूँ। अब जो मेरे यूज़र्स हैं मैं उन दोनों यूज़र्स पे जाकर देखता हूँ क्या मैं इस डेटा को कॉपी कर सकता हूँ या नहीं कर सकता, या इस डेटा को डाउनलोड कर सकता हूँ या इस डेटा को डिलीट कर सकता हूँ। तो मैं देखता हूँ कि मैं ये सब चीज़ें कर सकता हूँ या नहीं कर सकता। तो मेरे पास यूज़र्स दोनों कॉन्फ़िगर हैं, एक है यूज़र वन प्रोफाइल के नाम से और एक है यूज़र टू प्रोफाइल के नाम से। दोनों के पास इस समय s3 का पूरा एक्सेस है। तो यहाँ पर हम अपने ब्लॉग में आते हैं और ब्लॉग के ऊपर मैंने आपको कमांड दे रखी है कि आपको ये कमांड चलानी है। तो A W S S three C P copy करेगा और यहाँ पर मुझे जो है अपनी बकेट का नाम देना है। उसके बाद मुझे बताना है कि कौन सा फोल्डर, तो बकेट का मेरा नाम क्या है, this one is my bucket name. Next जो मेरी फाइल का नाम है, इसी लोकेशन पे मुझे इसको डाउनलोड करना है and profile user one. Okay, तो हम लोग एक बारी कमांड देख लेते हैं ब्लॉग पे जाके। तो बिल्कुल ठीक, तो यही कमांड है, इसको मैं एंटर मारता हूँ। तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि ये डाउनलोड हो रही है। सेम प्रोसेस मैं यूज़र टू के लिए भी फॉलो कर लेता हूँ और देखता हूँ कि यूज़र टू इसको परफॉर्म कर पाता है या नहीं कर पाता। बिल्कुल वो इसको कर पा रहा है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं अपने s3 bucket में जाऊँगा। तो ये मेरी s3 bucket है। ओके, तो kms demo ये हम s3 bucket use कर रहे हैं और ये मुंबई लोकेशन में ही है। अब मैं इसकी प्रॉपर्टीज़ में आता हूँ यहाँ पर एंड प्रॉपर्टीज़ में मैं स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर ऑप्शन में आता हूँ जो कि है डिफ़ॉल्ट encryption. मैं इसको एडिट करता हूँ और इसको मैं अनेबल करता हूँ। अब जैसे ही मैं अनेबल कर रहा हूँ तो यहाँ पर मुझसे कुछ ऑप्शन दिखा रहा है, जैसे कि ए डब अमेजोन s3 की, ये मैंने आपको बताया था जो अमेजोन प्रोवाइड करती है डिफ़ॉल्ट की, और यहाँ पर आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। AWS key management service, और यहाँ पर हम लोग चूज़ करेंगे अपनी की जो हम लोगों ने क्रिएट की है। तो ये की हम लोगों ने क्रिएट की है यहाँ पर। तो आप फिर से एक बार ये ऑप्शन देख लो। तो यहाँ पर मैंने सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट किया AWS key management service S S C K M S, और उसके बाद मैंने choose from AWS K M S keys. Okay, enable save changes. अब मैंने क्या किया है, इस बकेट के ऊपर मैंने encryption को भी अनेबल कर दिया है। तो ये पूरे का पूरा कंप्लीट बकेट पे इस समय अनेबल हो गया। ऑल्दो हम लोगों के पास ऑप्शन होता है कि हम लोग एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे भी हम लोग कर सकते हैं, तो उसको कैसे कर सकते हैं। तो मान लो कि मेरे पास यहाँ पर इस बकेट के बहुत सारा डेटा है और मुझे किसी एक पर्टिकुलर डेटा के ऊपर मुझे उसको encryption देनी है, तो मैं क्या करूँगा, मैं उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करूँगा। थोड़ा सा टाइम ज़्यादा ले रहा है ये अनेबल करने के लिए। ओके, अनेबल हो चुका है। अब मैं बता रहा था आपको कि अगर आपको एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट पे लगाना है तो आपको उस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, आपको उसकी प्रॉपर्टीज़ में जाना है और आपको उसकी प्रॉपर्टीज़ में भी encryption का ऑप्शन मिल जाएगा। ओके, तो अब हम लोगों ने encryption को अनेबल कर दिया है। अब हम लोग यहाँ पर आते हैं और जो पहले ये यूज़र जो डाउनलोड कर पा रहा था, देखते हैं क्या ये फिर से कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा। तो यहाँ पर मैं यूज़र वन को पहले मैं चला रहा हूँ। तो यहाँ पर मेरा यूज़र वन जो है पहले डाउनलोड कर पा रहा था और यूज़र टू को देखो अब मुझे एक्सेस डिनाइड आ रहा है। मैं एक बार फिर से दिखाता हूँ, यहाँ पर profile two A W S S three L S. तो यूज़र टू जो है वो कॉल कर पा रहा है s3 के ऑपरेशंस, बट अगर मैं उसको डाउनलोड करने के लिए बोलूँ एक पर्टिकुलर फाइल को जिसके ऊपर हमने encryption को अनेबल किया है, तो वहाँ पर डाउनलोड फेल्ड का मुझे ऑप्शन आ रहा है। वहीं अगर मैं यूज़र वन से इसको ट्राई करूँ तो वो डाउनलोड कर पा रहा है। तो तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आप कोई भी नया नई वीडियो जो मैं अपलोड करूँगा आप उसको मिस ना करो। यहाँ पर मैं जितनी वीडियोस बना रहा हूँ ये मैं उससे रिलेटेड बना रहा हूँ कि ये आपको हेल्प करे अगर आप aws या Devops प्रोफाइल में काम कर रहे हो या फिर आप aws और Devops की तैयारी कर रहे हो इंटरव्यू के लिए। तो मैं अभी इसके बाद कुछ वीडियोस में ऐसे ही बनाने वाला हूँ जिसमें मैं इंटरव्यू के क्वेश्चन सारे बता दूंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं aws से रिलेटेड, और एक और मैं वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं ये बताऊंगा कि Devops से रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो थैंक यू गाइस।